कि रोलिंग , सबसे पहले तो जिद्धी के बारे में क्या कहना चाहेंंगे , तरह की फिल्प मदो पर गजीद्धी यह जिद्धी जो फिल्म है यह एक आशिक जिद्धी मैं आशिक है और वह बहुत बहुत बढ़ा जिद्धी है उसकी हेरोईन है वो फिललन है एक विलन की बेटी है और प्यार करता है जिद है कि उसको ही रोइन चाहिए तो उसमें और अर एक्शन है ड्रामा है कॉमेड़ी है रोमांस है सब कुछ है इसमें ने फुल कमか मर्शल फिल में पावन सिंग और विराजबट भी है और पावन सिंग विराजबट विराजबट ये दोनों का कॉंबिनिशन पहले आच होगा लेकिन मैंने इसको अलग धंग से पेश करने कोशिश की है और विराजबट जो है वह हलका नेगेटिव शेड है और इसका जो है अपना पावन सिंग का ये तोटल मलब की रोमैंटिक है और एक्शन है इसमें मलब मिला जुला के कमर्शल टाइ के बाद बहुत दिन के बाद बाले की किल्मा आ रही है तो कहते हैं कि यूजी ज़रा हम खामोश क्या हुए लोगों ने कैसे कैसे फसाने बना दिया है क्या कहना चाहिए है हाँ बीच मेरे अभी पिक्चर आई थे गंगा पूतल जिसमें एक पावन सिंग ही हिरो थे और बी चुरा बड़ा पैसे वाले के बाद मैंने काफी फिल्में की जैसे दरोगा बाबू धर्ती पुत्र देहाती बाबू और चाचा बतीजा जिसमें मैंने नायक का रोल भी किया है और काफी फिल्में करने के बाद एक्सिडेंट के बाद मैंने काफी तीन-चार फिल्में की है अभी ये फिल्म में पूरा फोर्स के साथ जनून के साथ जिद है कि बहुत अच्छी फिल्म बनानी है और टाइटल जिद्धी है जिद्धी के बात करें तो गाने वाने किस प्रकार के हैं गाने इसमें टोटल कमर्शल है और सैड सॉंग भी है एक कवाली है गरीब नवाज की और आकी माता का अशिरवाद है सब का अशिरवाद लेके हम लोग फिल्म बनाने जा रहे हैं जिद्धी अच्छा आकिर में आपसे जनना चाहेंगे फिल्म कब तक फ्लोर पर आने वाली है कब तक अडियों देखो यह तीन दिसंबर को फिक्चर की शूटिंग स्टार्ट है और इसमें हम लोग इने फॉर्णर लड़कियों को भी यूज किया कर रहे है इसमें कौमन जी के साथ ग कर जा हुआं तकikle मैं थे खाति खाता है खुआ है ऱ उने से स्टार जोटे बाबाजी क्या यहना चाहेंगे आज जित्ती फिल्टाब मुरत हो रहा है जी तो कहते हैं मोका भी है देलूर भी है बड़ी खुशी है यह पॉँच जित्ताथ मेरी चौथी फिल्म होगी और मैं बहुत दिन से यह इस चीज का मेरे में बेट कर रहा तो कि बहुत अच्छे एक्टर रहे हैं तो मेरी यह सोच शुरू से मैं सवस्राइब बड़ा पैसे वाला से ही उनको जानता हूं उस समय से मैं वीट कर रहा था कि मैं इनके साथ सभाग प्राप्त हो मुझे आज वह मैं उनके सथ एक म्यूजिक कर रहा हूं गानों की बात करे जो पहन जी का एक खास अपना एक मूड होता है, वो चाहते हैं कि जो थोड़ा सा हट के हो कुछ हो, कुछ नया हो, रिदम पेटन के कुछ अलग हो, तो मैं कोशिश कर रहा हूं से, कि ज़रूर कुछ होनी के लिए कुछ अच्छा बनाओंगा, और जी बिल्कुत, बिल्कुत, विराज जी भी है, तो पौन जी के अपना जो उपन करते हैं, चार या पाँच गाने उनके अपने होंके, तो बाकि नो गाने हैं टोटल, दो आइटम सोंग हैं, और बाकि अगसा रोमांटिक छड़खानी, जो रहां कमर्शियल होता है, वोस ताइप से आखिर में आपसे एगानी के सिक्राइट में रखता हूं कि जा सबसे घंटेको रखता Healdry कि जैसा जो सिट्फ collaborate न्यों नंकर जरूद दीखना होते हैं क्या पसंद है क्योंकि एक बर्दे पर जो जो हीरो दिखता है तो उनके अनुसार वो गाने होने चाहिए तो फिर समझ में आता है तो मैं उनको ये कोशिश किया हूं कि वो उनके मिजाज का मुझा सब्सक्राइब कर दिखते हैं तो सुर्ण जी क्या कहना चाहेंगिए अज मोका दिये दास्थूर विये कैना चाहेंगे कितनी कुछी हो रही है हमारी फिल्म की मुहूरत हो रही है तो इक कलाकार को इससे बड़ा खुशी और क्या मिल सब्सक्राइब और फिल्म के डारेक्टर है हमारे बाली जी, फिल्म का नाम है जिद्दी, टाइटल बहुत पसंद है मुझे, बहुत पहले हम एक फिल्म हिट दे चुके हैं रमाकांजी के साथ, इसका नाम था जिद्दी आसिक, और ये जिद्दी बन रहा है, तो मुझे बुरा भरोसा है कि एक अच्छे फिल्म मनेगी और हमारे दर्सक को पसंद आएगी जैसे पोस्टर में आपका लुक जो है काफी एंग्री दिखाया गया तो किर्दार किस तरब होगा फिल्में आज मुहूरत हो रहा है फोटो सोट हुआ नहीं है तो जो फोटो मिल गया वो डिजाइन बन गया लेकिन मैंने बाली जी से बात किया तो बोले कि पहुंजी काफी अलग इसमें भाव है आपका मैंने पूछा उनसे की फिल्म में हमको मुष रखना है कि नहीं रखना है तो बोले कि नहीं नहीं रखना है आपको क्लीन रहना है क्यों एस फिल्म में तो अपने को हमको मॉक्ता मिलेगा कि हम वैसा एक्टिंग करें काम करें कि हमारी दर्श कहां से खुश हुं और इसके बाद थो इंगिस्टा अउजिक है अब इसमें दिल कैसा संगीत होगा और क्या कुछ अलग देखने मिलेगा तर्शकों को इस फिल्म से भीया मैं जब से गाय की लाइन में आया हमारे स्रोता इतना हमको प्यार भी है कि गाना गाते गाते पाउन सिंग्ग हीरो बन गया तो मतलब मैं अपने स्रोता को ही अपना मालिक मानता हूं अपना जज्म मानता हूं अपना भगवान मानता हूं नहीं के असिल्बात से हूं तो छोटे बाबा का इस film में संगीत है जो हमारे साथ एक हिट फिल्म में मुजिक दे चुके हैं जिस फिल्म का नाम है सपेरा बड़ा एक अच्छा गाना बनाया थे उसी टाइम से हम इनके मतलब बहुत अच्छा लगा मतलब दिवाने हो गए उस गाने का बोल ये था जन मों जनम के नाता जन मों जनम के नाता जुड़ाले विधाता नेहिया लगा के धन भाई नी तो हारा के पाके मुझे पूरा विस्वास है कि जिद्धी फिल्म में हम और छोटे बाबा बैठेंगे और एक अच्छा मेजिक बनाएंगे जो हमारे दर्सक को खुब जुमाए और खुब पसंद आया आखिर में आप से जानना चाहेंगे आप गाय की भी करते हैं एक्टिंग भी करते तो द बहुत पहले से नंबर वन था है और रहेगा मेरे लिए एक्टिंग दो नंबर पर हैंए और जिंदगी में देखिये कोई भी चाहता है कि हम आगे बढ़ें आज हमारा पबलिक ही मुझे गाय कपनाया मेरा पबलिक ही मुझे हीरो बनाया तो पहले गायकी मैंने सीखा तो मेरे लिए पहले गायकी है एक आखरी सवाल कि कहा कहा पर शूटिंग होने वादी है कुछ तयारी भी है इस फिल्म का जहां तक मैंने सुना कि कुछ बनारस में की जाएगी और फिर गुजरात में करेंगी आखरी बात चलते चलते वह आपका आप लोगों के चैनल के जरिये जो भी हमको देख रहे हैं मा चाचा चाची बहीन चाचा भाईया बाबा आजी सब के पैर छुके परणाम करतनी आप लोग हमके आसिरबाद नी और दिवाली के बहुत-बहुत सब कामना और हमारे मिडिया भाई लोग एक फर्माइस किये है गाना का आप लोग पसंद किये हैं गाने को तो मैं सुना रहा हूं हमसे बाद करने के लिए बहुत-बहुत धन्या बाता है जी तेक्क्यू आइए ओके रेड़े नमस्ते म्यूजिक इंडिया चैनल के जे भी दर्सक देख रहालबा हम पावन सिंग के तरफ से दी पावली के बहुत-बहुत सुब कामना मुगे जी क्या कहना चाहेंगे आज मुःत होरा है कहते है मुखा भी दस्तूर भी ए कित्ति खुछी हो रही है आपको पावन जी को लेके फिल्म बना रहे उसली तो बहुत है हमें कि पावन भाई का फरपूर सहयोगर विराज जी का भी सहयोग है हमें